कि अधिए गाइज मेरा नाम आनंदेवर आप देख रहे हैं कोड़ी टब आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नेटवर्किंग के अगले कॉंसेप्ट के बारे में और आज जिस कॉंसेप्ट को हम पढ़ने वाले हैं वह हैं हमारा इंटरनेट ओफ टिंग जैनी आयो टी तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम अगर यह जानना चाहें कि आयो टी इन्टरनेट ओफ टिंग्स होता क्या है तो इसका डेफिनिशन यहां लिखा हुआ है कि आयो टी इस टेकनोलाजी यानि एक टेकनोलोजी है इन्टरनेट के बात हो रही है यानि कि जो भी डिवाइस स्मार्ट मतलब जिस डिवाइस में इंटरनेट कनेक्टिविटी है इन्टरनेट के सांथ अपने यांपने और को इंटरनेट के साथ कनेक्ट कर सकता है सबसे अच्छा एक्वार्था क्वास वहिकल में स्मार्ट वहिकल्स वहिकल्स भी आचुके हैं ठीक है मतलब क्या हुआ कि कोई भी ऐसा चीज बढ़ा सिंपल सा कॉंसेट है कोई भी ऐसी चीज जो खुद को Internet से Connect कर सकती है और operate हम उसको उसके जरिए कर सकते हैं वो कहलाता है क्या IOT आगे कहता है कि IOT allows people in IOT जो लोग को अलाव करता है और तिंग्स को भी तू कर तू भी कनेक्टेट एनी टाइम का भी विकनेक्टेट रहें किसी भी जगह पे एनी प्लेस और किसी भी चीज से सब्सक्राइब करनेट से जब आप कनेक्ट होते हैं तो क्या के खुद देखिए आज की टाइम में फ्लाइट सिस्टम फ्लाइट की नविकिशन से सलिए के हर चीज़ गैसे तेक करता है कैसे वह अपने पात को जो है वर जस्क करता है वहा में होता है वैसे आपके घर में लाइट साथ कम होगा अपने आप टाइमिंग पर बुच जाएगी घर के बहुत सारे तो मतलब क्या हुआ मियुजिक भी है रही तैम में आई गया है और वह स्मार्ट डिवाइस अगर कहते हैं internet of things right आगे बढ़ते हैं आगे कहता है कि enabling technologies for technologies for iot मतलब की आखिर iot को कौन सी technology promote करती है या iot को करने के लिए iot के concept को मतलब कह सकते हैं कि implement करने के लिए किनकी जीज़ाइब बढ़ती है तो देखिए उसमें क्या कहता है कि iot is a phenomenon यानि एक प्रिया है that can connect a variety of devices to internet जो बहुत सारे devices को internet से connect कर सकता है ठीक है to make it possible इसको possible करने के लिए यानि कि devices को ध्यान दिजेगा devices को connect करने के लिए किस से connect करने के लिए internet से ठीक है तब ही तो स्मार्ट बन पाएंगे अगर आप इंटरनेट से connect करेंगे नहीं तो वो डिवाइस स्मार्ट डिवाइस होई नहीं इंटरनेट से connect होने के बाद ही वो स्मार्ट हो जाते हैं ठीक है तो वह जी लिखा हुआ है कि to make it possible different technologies concepts are implemented together बहुत सारे technology को एक साथ implement करना होता है और उन सारे technologies को मनों क्या कहते है enabling technologies for iot ठीक है यानिकि वो सारे technologies जो smart devices को internet से का करती है connect करती है उन्हें हम कहते है enabling technologies for iot यानि internet of things अब अगर हम पांच डिवाइस पांच चीजों के बारे में पढ़ें वो सारे technologies के बारे में तो सबसे पहले technology होती है RFID सेकेंड होता है सेंसर स्थ होता है smart technologies चौता होता है software और पांचवा होता है efficient network connectivity चले इनके बारे में हम एक एक करके सारे को पढ़ते हैं मतलब इन पांचों को हम एक करके पढ़ेंगे और ज्यादा ब्रॉड में नहीं बलकि बसन यह जाने की कैसे इंटरनेट आफ तिंग्स के प्रक्रिया में फेनोमेन में मदद करती हैं ठीक है तो सबसे पहला जो हमारा आया वह है कि enabling technologies of IoT में सबसे फोस्ट आता है RFID आजकल आपने अपने हरे गार्यों पर आजकर लेखिए का वैसा ही concept कि इसका होता है RFID का होता है एक्जाम पॉइंट व्यूसे सिर्फ इसका definition मतलब सब्सक्राइब इसका full form जो हो क्या है important है और कुछ इसका important नहीं है बस आप यह लिए फिर भी मैंने सबसे important यह होगा कि RFID का full form क्या होगा तो आर से रेडियो एफ से फ्रिक्वेंसी और ID से identification इस टेक्नोलोजी इस डिजाइन तो यूज रेडियो वेब्स या रेडियो वेब्स को यूज करता है तो रीड रीड करने के लिए या सब्सक्राइब करने के लिए इंफर्मेशन और टैग और टैग कैसा होगा कुछ ऐसा होगा जिसको क्या करेगा रीड करेगा ठीक है इसे हम RFID टैग कहते हैं और RFID टैगी जे स्मॉल माइक्रोचिप छोटा से माइक्रोचिप होता है अटेस्ट टू एन एंटीना जो इसमें एक एंटीना भी लगा होता है इट आडेंटिफाइज एंट्रैक्स डेटा आफ तिंस जिसके ऊपर भी यह होगा उसके डेटा को यह का करता ह होता है इतनी आज की टेक्नोलोजी जो इतनी ज्यादा एडवांस हो चुकी है कि चीज़ें जो होती है बट इतनी छोटी होती है कि हमें पता नहीं चलता है सबसे अच्छा एक्जामपल RFID टैग का हमारे पास है जो फास्टैग है जिसमें सारा इंफोर्मेशन आपकी गारी यानि हमार हमारे में चांज करेंट करने हो जाएगा साथी आज कल अगर आप देखेंगे तो यानि जो न्यूद यह कॉंसेट हैं बहुत सब्सक्राइब लिए उसकी यह है इसमें कुछ इस तरीके से प्लेट में कुछ इस तरीके में इनफॉमेशन रहे जाते हैं जो बस ए रीड कर लेगा तो यह सारे चीज़ एक क्यों कि जारी है तो डेफिनेटली ओविएसली आपकी सुरक्षा के लिभी की जारी है दूसरा आसान हो जिंदगी क्या जली आसान होती चली जाए दूसरा होता है एनेबलिंग टेक्नोलोगी फॉर आयो टीके अंदर वहता है अथा है उससा आफक को पथा है कि सफीयद को संस करने काम करता है तो यह लिक्ता हुआ है कि और दीवाइस यह कैसा डिवाइस इए अट टो डिटेक्ट चेंजे सिजुट चैंजे टीक्ट कर सकता है इन्टिन रमंट ठीक है निकिन हमाय इन्वामिंट उन्हां है फिलीन ये सेंसर और सीघ देखिंज़ मोशन डिटक्शन सेंड़ सेंसर सारी ऑपिस्मोग सेंसर और ग्यास लेक्तिज़ола कि अगर और चलाते हो तो पहले दो सिर्फ रूट सिर्फ दिखाता था ठीक है कि कौन से रूट पर आप जा रहे हो आज कर गारी के अंदर बैठे बैठे आप अपने गारी मतलम मोशन को कहीना रहाए डीटेक किया जा रहाए तो इस तरह कि सैंसर बन चुके हैं जो प्राइशर को मेज़र कर सकते हैं प्रॉक्मिटी वो कर सकते तो रुइचर को और सकते हैं सुमॉक जैसे कि ब्लिण ऑद लगते ही अपने आप उसमें से पानी का फ्लॉव आजाता है कि अगर धुआ हुआ तो तुरंत ही वह आटम आटमेटिकली पानी को बहुचार करने वाला सिस्टम क्या हो जाए अर गैस एंसर्ट जो गैस करता है तो दूसरी टेक्नोजी जो दिया हमारे पास क्या थी वह सेंसर तशिवारे पास की थी थी टीसरी जो है वह स्माट टेक्नोलाइजू स्माट टक्नोलाइज आर डड़ ओवस्विसली आजकल हर चीज स्मार्ट है यानि कि स्मार्ट किसको कहते हैं जब भी कोई बीचेंट से कनेक्ट हो गया स्मार्ट है लाट इस टर्निंग औफ एनी डिव कि आपको की लगाने की जरुदी नहीं है आप दूर से ही जो है वो क्या करोगे अपने आपका खुल जाएगा ठीक है आज तो ऐसा भी आ रहा है कि आप अपने गाली को कहीं थोड़े दूर से ही मतलब अपने आफिस में ही जै उसको वहीं से इसको स्टार्ट कर सकते हो उसका एसी और सकते हो ताकि जब तक पहुंचो अपने गारी में तक वहां इस इस लाइक उन्वार्मिन को बना देरी कि आप आप से बैठ सको कर्मी के दिनों में तो बहुत सहीं जीए नेगर को लॉक करना करना यह मतलब हर चीज़ जो है वह स्मार तो कोई भी काम नहीं हो सकता है आप को चाहे कुछ भी करना चाहे दिखे फार इख्वर अग्जा मपलच आपको टेमपरेश्तर करना ओचा प्रक्सिमेटी तो रिड करना भी ज़रूरी है और साथ शान रीड गर करके उसको डिस्प्ले करना भी ज़रूरी है जिसके लिए कर रहे हो तो उसके अंधर वी जो प्रोग्रामिंग की जाती है किसी नहीं की आपके पास smart TV है सब्सक्राइब और आपके वाव सब्सक्राइब कर पाता है कि वो यूट्यूब से चला सके है है फिर होट स्टार से मुई चला सके तो फिर आपके लिए उस स्मार्ट टीवी का कोई मतलब भी नहीं बनता है तो मतलब आपके पास नेट्वर्क की करेक्टिविटी भी बहुत अच्छी होनी चाहिए तो सिंपल सी बात है इनेबलिंग टेक्नोलोजी का मतलब ही यह हुआ कि आयोटी को सक्सेस्फुल बनाने में किन-किन टेक्नोलोजी की आवश्यक्ता परती है नेक्स हमारा एक लास्ट टॉपिक बसता है इसमें यह कहता है कि को एनी डिवाइस यहनी कोई भी डिवाइस जिसके पास एक आर एफ आईडी टैग होता है वह एक पार्ट हो सकता है आय मत्राइबरेबल सो चाहे वह वहैकल सो चाहें वह फक्तरी में हो चाहें वह एक्री कल्चर में फूद में हो कैसे सारे जगहों पे इन लाइट वाइट नहीं प्लाटफॉर्म को इनेबल करने वाले साइट टेक्नोलोजी के साथ डाली गई है क्वेश्चन क्या पूछता है एक्जाम में क्वेश्चन यह पूछेगा कि होम एप्लाइंस में आयोटी का एक्जामपल दें तो जैसे फ्रीज है आजकल जो फ्रीज आ रहे हैं उसमें जो होता है आप जो भी एरिया खाली है मतलब यह वाला सामान क्या है खाली है आप उसको खरेती फिरते बहर दीजिए या अगर आप उसको एंटाइटल कर देंगे तो खुछ से आपका और भी प्लेस कर देगा उस चीज के लिए वह आचीज अपने आप आ जाएगा बस आप उसको रख दीजिए तो वह विख क्या हूं ऑगया बहुत है समार्ट हो गया ठीक है वीरेबल्स जैसे क्लास कप्रे पहनते हैं वह भी इन्हाय इंब यह सारे कप्रे सूस की बात करते हैं हम लोग आजकल वाच आपने आईरन मैन मोभी देखिए तिसके वाच उते हो थोरे से बिल्कुल अलग के वैसे ऐसे फैक्तरीव में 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 रोबोट में है अगरिकल्चर में यह देखो बाईो चिप ट्रांसपॉंडर्स अनिका आप जो है वह यह लगा सकते हो बाईोचिप लगा सकते हो नकि जो एनिमल और फूड खाने की जहां तक बात आती है कि अगर इस पे आपने आप लगाया हुआ है तो इससे आपको पता चल जाएगा यानि कि आप एक तरह से कह सकते हैं तो यह मैं कह सकता हूं कि बार कोड अगर लगा हुआ है किसी भी फूट वर्णी गीदिवाइस पे तो आप उससे उस फूट का सारा चीजज जान सकते हो कब बना है क्या एक्षा निये बहुत ठरक इंट इनफेंशन सारा किर सकते इससे लिए शेंश माला देगश। को और टीन कर शेवल्ट को मानिचर कर से को तो यह हैं internet of things इसका मतलब simply कोई भी ऐसी चीज जो internet से connected होती है और internet से connect होके वो अपने activity को perform कर पाती है those all things are referred to as what internet of things तो I hope आपको ये वीडियो एक्स्प्लानेशन प्रसंद आई होगी अगर आई है तो प्लीज लाइक सब्सक्राइबर शुर्य कीजिए thanks for watching the video thanks